मैं गुर्णाम सिंग हूँ और मेरा गाहूँ विक्षी है डिस्टिक मानसा फ्राउं पंजाब और मैं पंजाब किसान यूनिन का स्टेट सचीब हूँ और अखिल भारतिय किसान मासभा का राश्टिय कार्यकार्णी का मेंबर हूँ नौ तारीक से पंजाब में गेहूं की कटाई शुरू हो चुकी है मैं भी 11 को दुबारा लौटा हूं एक बार घर चला गया था चार दिन के लिए और दसको मैं भी गेहूं की कटाई करके आया हूं जिन किसानों ने गेहूं की कटाई करनी है वो चले जाते हैं जिसकी हो चु पैदल मार्च करेंगे उसकी रूपरेखा क्या होगी वो सिंजोक्तिक्षान मोर्चा की मीटिंग में रखी जाएगी लेकिन इसके इलावा यह जो अंदोलन पूरी दुनिया भर में फैल रहा है और फैल चुका है तो हम लोगों ने लोगों को बोला है कि यह जो वीजेपी व में यह किसी की मिर्टू होती है वहां इनको बुलाया नहीं जाता अगर यह धक्के से चले भी जाते तो इनका विरोध होता है तो बीजेपी के अंदर भी अब फूट की दरारें सामने आ रही हैं तो मोदी क्योंकि कार्पोरेटों के हाथों में खेल रहा है तो उसको पता ह है कि यह कानून गडबड़ी वाले हैं यह देश को बरबाद करने वाले हैं लेकिन वह आरएसस के अजंडे को लागू करना चाहते हैं लोग समझ चुके हैं जितने दुनिया भर में लगूद योग हैं किसानों के पास जमीने हैं लगूद योग को खत्म करने के लिए और क परदियों में हमने सिर्फ गहूं को पानी लगाना था पानी देना था तो एक दूसरे ने एक दूसरे के खेत में काम कर दिया चार साड़े चार मीने हम बैठे रहे यहां हमारे घर में दूद भी है हमारे घर में गहूं भी है सबजी भी है हमारे पास समय भी था हम बैठ सक लेकिन रोड पर आना कोई सौखी बात नहीं बहुत कठिन है घरबार छोड़ के यहां परदूशन वाले एरिया में हम रहे हैं साड़े तीन सो के करीब किसान शहादत पा चुके हैं बहुत सारे लोग बिमार हो चुके हैं मेरा भी खुद बजन साथ आठ किलो कम हो चुका है और रंग काला हो चुका है तो यह हमारी मजबूरी है हम उनको यह ही कहना चाहते हैं कि हम किसी को कास्ट नहीं देना पूरे दिल्ली निवासी पूरे देश निवासी पूरी दुनिया के लोग हमारे साथ खड़े हो ये देश को पूरी दुनिया को बचाने का मामला है यह हमारी परकिर्ती को बचाने का मामला है इस धर्ती को सवर्ग बनाने का मामला है इसी को लेकर हम लड़े हैं यह तीन कनूनों का मामला नहीं है तीन कनूनों के बाद भी इस देश को सवर्ग बनाने के लिए यह लड़ाई आगे तक जारी रहेगी